Pro Kabaddi league match number 99 खेला जाएगा भाई यहाँ पर Jaipur Pink Panthers versus Tamil Thalaivas के बीच में। एक टीम जहां पर अपना लास्ट मैच टाई खेल कर आ रही है, वही तमिल थलाइवाज भाई अपना मैच जीत के आ रही है बड़े ही जबरदस्त तरीके से यू मुंबा के सामने। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर तो देखिए इस मैच में जो इंपॉर्टेंट चीजें है वो पहले आपको बताता हूँ। एक तो इस मैच में भाई आपको क्रेडिट इशू आएगा ही आएगा, उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, देखो अगर आपको बेस्ट विनिंग टीम बनानी है तो आप क्या करो, एक मैं मतलब या तो आप सिंपली टीम कैच कर लो कि आप तमिल थलाइवाज को वन साइडेड विनिंग मान के विनर मान के चल रहे हो या फिर जयपुर पिंक पैंथर्स को, तभी भाई आप बैलेंस टीम और एक बिना क्रेडिट इशू वाली टीम बना पाओगे। बट अगर आप मान के चल रहे हो कि भाई मेरे को तो क्रेडिट इशू ना आए और मैं एक बैलेंस टीम बनाऊँ, तो वो इस मैच में पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों ही टीम्स के पास भाई बड़े खतरनाक खतरनाक प्लेयर है और रेडिंग में भी चाहे बात कर लो, डिफेंस में, हर जगह। और तमिल थलाइवाज लास्ट के दो तीन मैचेज में जो परफॉर्मेंस देकर आ रही है, लास्ट के छह मैच में से पांच मैच जीत के आ रही है, बड़ी ही खतरनाक टीम बन चुकी है तमिल थलाइवाज। और इस टाइम तमिल थलाइवाज को हराना जयपुर के लिए उतना आसान नहीं रहेगा। तो मैं मान के चलूंगा कि यहां पर मैं मान के चलूंगा कि भाई यहां पर तमिल थलाइवाज की टीम इस मैच में जीत की थोड़ी ज्यादा दावेदार रहेगी as compare to Jaipur Pink Panthers. तो इसी हिसाब से मैं टीम बनाऊंगा। अगर आप चाहो तो आप ऐसे बना सकते हो कि जयपुर इस मैच में जीत की ज्यादा दावेदार रहेगी और तमिल थलाइवाज थोड़ी कम, ठीक है। लेकिन उससे पहले भाई पॉइंट्स टेबल में चलते हैं। यहां पर अगर आप देखोगे ना तो अब देखो भाई तमिल थलाइवाज एक टाइम पर नंबर 11 पर थी, लेकिन जब से जीतना स्टार्ट किया नंबर 7 पर आ चुकी है, ठीक है। 16 मैच में से 7 मैच इन्होंने विन कर लिए भाई, 9 मैच आ रहे हैं, 40 पॉइंट के साथ बड़ी ही सुदृढ़ पोजीशन पर अभी ये बने हुए हैं, ठीक है। अब अगर यहां से आप देखोगे तो जो जयपुर की टीम है ये भाई लास्ट डे से पहले नंबर 1 पर थी, लेकिन लास्ट डे पुनेरी पलटन ने तेलुगु टाइटंस को धोया है बुरी तरीके से, तो उस कंडीशन में वो ऊपर आ चुके हैं 2 पॉइंट से। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जयपुर की टीम नंबर 2 पर है, लेकिन जयपुर की टीम इतनी बैलेंस टीम है कि इनको हराना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। बट तमिल थलाइवाज के पास जो प्लेयर्स हैं वो भाई कुछ भी करने में सक्षम है और उन वो उनकी मतलब मेन चीज़ क्या है कि उन वो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड चीज़ें करते हैं। तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर इस वीडियो में पता लगेंगी। लेकिन उन सबसे पहले अगर अभी तक आपने दोस्त टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब मैं आपको टीम बना के दिखाऊं उससे पहले भाई यहाँ पर हम बात करते हैं स्टार्टिंग सेवन की और प्लेयर्स की पोजीशन की, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जयपुर से स्टार्ट करते हैं। अंकुश राठी लेफ्ट कॉर्नर की पोजीशन पर खेलेगा, रेजा मीर बगेरी लेफ्ट कवर की पोजीशन पर, Sahul Kumar right cover corner की पोजीशन पर, सुनील कुमार राइट कवर की पोजीशन पर, प्लस टीम के कैप्टन भी यही रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा बात करें रेडिंग में तो तीन रेडर के साथ टीम अभी उतर रही है। अर्जुन देसवाल राइट साइड से रेडिंग करेंगे, ठीक है, राइट साइड से रेडिंग करेंगे। यहां से वी अजीत कुमार लेफ्ट साइड से रेडिंग करेंगे, भवानी राजपूत अगेन राइट साइड से रेडिंग करेंगे, ठीक है। अब यहां से अगर बात करें सामने वाली टीम की, यानी कि भाई तमिल थलाइवाज, अनएक्सपेक्टेड तमिल थलाइवाज, यहां से अगर आप देखोगे साहिल गुलिया लेफ्ट कॉर्नर पर खेलेगा। वहीं अगर आप देखोगे भाई यहाँ पर सागर राइट कॉर्नर पर खेलेगा। अगर आप देखोगे मोहित को लेफ्ट कवर पर खेलेगा। वही अगर आप देखोगे अभिषेक को राइट कवर पर खेलेगा, ठीक है। वही हिमांशु को देखोगे तो रेडिंग डिफेंस दोनों काम में अच्छा है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लास्ट मैच में भाई परफॉर्मेंस काफी अच्छी है, तीन टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट और एक टैकल, ठीक है। इससे पहले वाले मैच में तो भाई इसने गर्दा उड़ाया ही था। यहाँ पर आप देखिए आठ परसेंट सिलेक्शन था, सात टैकल पॉइंट निकाल कर ले गया था, छह नॉर्मल टैकल, एक सुपर टैकल का पॉइंट था, ठीक है। बहुत ही तगड़ा प्लेयर है, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। लेफ्ट इनकी पोजीशन पर या फिर राइट इनकी पोजीशन पर, इनकी पोजीशन पर खेलेगा मेनली, बस ये चीज आप समझ लीजिए। अब अगर बात करें भाई टीम के पास जो रेडर है वो दोनों के दोनों रेडर लेफ्ट साइड से रेडिंग करने वाले हैं। लास्ट मैच में भाई दोनों ने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। अजिंक्य पवार नो टच पॉइंट, एक टैकल। वही नरेंद्र कंडोला को आप देखोगे लास्ट मैच में भाई इन्होंने नो टच पॉइंट, दो टैकल, दो बोनस पॉइंट, जबरदस्त परफॉर्मेंस इन्होंने भी दी थी, ठीक है। तो अभी आप यहां पर देखो तमिल थलाइवाज की जो टीम है ना, इसके पास सात के सात प्लेयर्स ने लास्ट मैच में टैकल पॉइंट निकाले, सात के सात प्लेयर्स ने। तो आप देख सकते हो कितनी जबरदस्त टीम ये बन रही है, ठीक है। हर एक प्लेयर टैकल कर रहा है। तो यहाँ से भाई इन्हीं के फेवर में टीम बनाएंगे। अब चलिए टीम बनाते हैं भाई यहाँ से। तो प्लेयर्स की पोजीशन की बात कर ली, तो अब थोड़ा सा देख लेते हैं एक बार प्लेयर बैटल। प्लेयर बैटल आपको बताना जरूर, क्योंकि सामने वाली टीम में लेफ्ट कॉर्नर मतलब लेफ्ट साइड से रेडिंग करने वाले प्लेयर ज़्यादा है, तो अंकुश का रोल इंपॉर्टेंट तो रहेगा बट उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा साहुल का, उसके बाद रहेगा रेजा मीर बगेरी का, और उसके बाद रहेगा अंकुश का, ठीक है। सामने वाली टीम में मेनली रेडिंग राइट साइड से होगी, क्योंकि अर्जुन राइट साइड से रेड करेंगे, प्लस भवानी राइट साइड से रेड करेंगे, वी अजीत कुमार लेफ्ट से। तो सत्तर परसेंट आप मान सकते हो जो रेडिंग है वो राइट साइड से होगी। तो उस कंडीशन में भाई यहां पर आपके लिए सामने वाली टीम का left corner plus right cover important हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब चलिए भाई टीम बना के देखते हैं। यहां से देखिए क्रेडिट इशू नहीं आए, ऐसी टीम हम बनाएंगे। सबसे पहले भाई साहिल गुलिया को टीम में रखेंगे, सागर को मैं टीम में रखूंगा, यहां से भाई रेजा को टीम में रखेंगे। इसके अलावा भाई यहां से मैं किसी को ट्राई नहीं कर रहा। यहां से मैं अपनी टीम में रखूंगा एम अभिषेक को, रेडिंग सेक्शन में यहाँ से मैं अजिंक्य पवार को टीम में रखूंगा, रखूंगा अपनी टीम में भाई यहाँ से मैं नरेंद्र कंडोला को। अब देखिए अर्जुन देशवाल को आप ट्राई नहीं कर पाए ना, तो और ये तो भाई देखो अर्जुन देशवाल को तो कब ट्राई नहीं कर पाए, जब हमने ना तो सुनील को ट्राई किया है, ना ही भाई हमने यहाँ से कहा गया अंकुश को ट्राई किया है, तो तब जाकर भाई आप यहाँ से बन रहे हो कि आप यहाँ से भाई अर्जुन को ट्राई नहीं कर पा रहे, ठीक है। और अगर इनको ट्राई करते हो तो भाई इनमें से भी एक रेडर आपको ड्रॉप करना पड़ता, अजिंक्य पवार और नरेंद्र कंडोला में से, ठीक है। बट अब यहाँ पर देखो आपके पास दो से तीन ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन we Ajit Kumar या भवानी राजपूत, एक रेडर प्लस एक डिफेंडर की आ, मतलब कॉम्बिनेशन के साथ आप जा सकते हो जयपुर की तरफ से। बट अगर आप चाहो तो दो डिफेंडर भी ले सकते हो, ये आपके लिए गेम चेंजिंग टीम हो सकती है। बट अगर आप चाहो तो यहाँ से भाई साहुल की जगह पर आप चाहो तो भवानी राजपूत को ले सकते हो, और उस कंडीशन में मान लीजिए रेजा की जगह पर आप फिर ले पाओगे अर्जुन को, तो आप फिर भी नहीं ले पाओगे, पंद्रह पॉइंट पाँच क्रेडिट में मिलेगा। सुनील को आप ले सकते हो, बट सुनील या ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं, तो मैं ऐसे रेजा को ही अपनी टीम में रखता हूँ और यहाँ से भवानी को अपनी टीम में रखता हूँ, ठीक है। कैप्टनसी की बात करेंगे, कैप्टनसी की बात करें तो यहाँ से देखिए कैप्टनसी इस मैच में मेरी रहेगी साहिल गुलिया के साथ। वीसी मैं यहाँ से देने वाला हूं अभी के लिए नरेंद्र कंडोला को। अगर आप चाहो तो यहाँ से भाई अजिंक्य पवार और सागर राठी, इन्हें भी अपनी टीम में एज ए सीवीसी दे सकते हो, बट अभी के लिए मैं नहीं दे रहा हूँ। टीम की अगर प्रीव्यू की बात करें वो आपकी स्क्रीन पर है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट भाई फाइनल टीम है। अगर कोई भी चेंजमेंट होता है, कुछ भी अपडेट आती है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन कहाँ मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह है, टेलीग्राम चैनल पर। ये अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो भाई बहुत कुछ मिस कर जाओगे। टेलीग्राम चैनल आप जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि बिना टेलीग्राम भाई आप विनिंग नहीं कर पाओगे, मैं बार बार बोल रहा हूं। तो टेलीग्राम चैनल भाई जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में, तो अभी के अभी जाके भाई ज्वाइन कीजिएगा। बाकी दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए टीम सेव कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।
Thank you for watching this video. If you enjoyed it, please hit the like button.